Hello everyone, this is Pawan Sharma and I welcome you all to my channel. Guys, इस वीडियो में बात करेंगे Intraday Stocks के लिए जो रहेंगे 17th of September and the day would be Thursday और वीकली एक्सपायरी भी रहेगा थर्सडे को। गाइस, आप मैक्सिमम टाइम जो पूछते हैं कहाँ एंट्री करें, कहाँ एंट्री करें, देखिए एंट्री जो है वो ज्यादा मैटर नहीं करता है, एक्चुअल जो मैटर करता है वो करता है आपके एग्जिट्स, क्योंकि आपके एग्जिट जो हैं वो डिफाइन करते हैं कि आप प्रॉफिट में निकलेंगे या लॉस में निकलेंगे, कितने प्रॉफिट में या कितने लॉस में। इसीलिए जब भी आप एंट्री की बात करें सबसे पहले आप जो हैं एग्जिट्स पहले रिफाइन कर लें। अगर आपके एग्जिट्स पहले रिफाइन हैं तो कोई भी चीज स्टॉक मार्केट में आपके लिए आसान हो जाएगा। अगर हम बात करें आज मार्केट के रिकैप की, तो आज मार्केट ने देखिए फाइनली 604 का जो है लेवल अचीव कर लिया, जिसमें बार बार कह रहा था कि जो मार्केट के 11400 का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और 11550 का जो है 520 का फिलहाल जो है रेसिस्टेंस है। तो दोनों में से जो भी पहले ब्रेक होगा मार्केट उधर ही जाएगा। तो पहले हमारा जो ऊपर की तरफ ब्रेक हुआ, रीजन क्या था, कल जो है फेड की दो दिन का मीटिंग शुरू हुआ है, दो दिन का एक जो है पॉलिसीज बनाने के लिए या जो भी नए बिजनेस को रिवाइवल्स के लिए, तो ये कल शुरू हुआ था और ये आज जो खत्म होगा उसका जो आउटकम है उसकी वजह से मार्केट के पॉजिटिव है और बहुत सारे मार्केट जो उसके आउटकम का वेट कर भी रहे हैं, लेकिन धीरे धीरे सेंटिमेंट्स पॉजिटिव होते जा रहे हैं, इस वजह से हमारा जो है आज मार्केट पॉजिटिव में क्लोज हुआ। अगर आप DIFI की बात करेंगे, 212 का सेल किया है DI ने और 264 का जो है बाय किया है फिर से FI ने। FI लगातार बाय करता जा रहा है। बात करें अगर Chart Analysis को लेकर कि हमें कौन कौन से जो स्टॉक्स है मैंने आपके लिए पिक किए हैं कल के लिए, तो चलिए उनके बारे में बात करते हैं। मेरा पहला जो स्टॉक है वो है बीपीसीएल का। ओके, बीपीसीएल बीपीसीएल को क्यों चूज किया पहले देखिए। एक जो है रेसिस्टेंस फेस किया, फिर से ब्रेक किया, फिर से ब्रेक करके वापस चला गया, फिर से सपोर्ट लिया, फिर से ब्रेक किया, फिर से सपोर्ट लिया, फिर देखिए ये बता रहा है कि लगातार जो है इस ट्रेंड लाइन को सपोर्ट और रेसिस्टेंस की तरह यूज कर रहा है। तो कल अगर ये ब्रेक करता है, मार्केट पॉजिटिव है, लेकिन एक बड़ा इंटरेस्टिंग जो है क्रूड ऑयल का जो है डिमांड कम होता जा रहा है लगातार, उसकी वजह से हो सकता है ये प्रेशर में रहे, उसको ब्रेक ना कर पाए। तो इसके ऊपर क्लोज करे और एक कैंडल पांच मिनट का फिर भागे ऊपर, तो आप इसमें ट्रेड कीजिएगा। अगर इसके ऐसे नीचे आ जाए और दोबारा टच करके जाएगा तो आप सेल कर दीजिएगा यहाँ पे। और अगर ये ऊपर ब्रेक करता है और यहाँ रुकता है और फिर जाता है तो आप यहाँ बाय करेंगे। तो इसीलिए मैंने बीपीसीएल को चूज किया है कल के लिए। बात करते हैं कैडिला हेल्थ केयर जो है कल का स्टॉक।
पूरा का पूरा जो है एक, इसको कहते हैं राउंडिंग बॉटम, ओके। और ये जो लेवल है, अगर कल ये ब्रेक हुआ तो कल ही ये जो है टारगेट रहेगा, कल ही इस पे टारगेट रहेगा हमारा, जिसको आप कह सकते हैं आराम से 400 का, क्योंकि ऐसा ब्रेकआउट जो है बड़ी मूवमेंट्स को राइज देता है। तो इसीलिए मैंने कैडिला हेल्थकेयर को चूज किया है कल के लिए। बात करें सेंचुरी टेक्सटाइल को, एक देखिएगा और ये देखिएगा दोबारा, मतलब ये है, इसको कहते हैं कप विद हैंडल पैटर्न। तो अगर ये जो पैटर्न है ये कल ब्रेक हुआ, ये जो पैटर्न है यहां ब्रेक हुआ, तो एक बड़ी राइज होगा जो हो सकता है 380 से लेकर 385, 388 तक भी जो है सेंचुरी टेक्सटाइल को ऊपर लेके जाए। इसीलिए मैंने इसको पिक किया है। लेकिन अगर यहीं से अगर ब्रेक हो जाएगा तो ये एक बड़े फॉल को भी जो है सपोर्ट करेगा। अगला स्टॉक है हमारा हेवल्स का। हेवल्स में आप ये देख रहे हैं, ये जो पॉइंट है, ये जो येलो पोर्शन था, इस येलो पोर्शन को जो है ब्रेक किया है कल। ये एक राउंडिंग बॉटम था, उसके बाद इसने जो है इसको लेवल को क्रॉस कर लिया है और उसके बाद में लगातार स्टॉक इस जो है ट्रेंड लाइन को सपोर्ट कर रहा है। अब इस ट्रेंड लाइन को देखिएगा, आपको दिखाता हूं मैं, ये ट्रेंड लाइन है। तो मतलब ये है कि अगर ये ट्रेंड लाइन जो है ये कल इस पे फिर से सपोर्ट मिला तो कल जो है लेवल्स हो सकता है 700 के हमें देखने को मिले। लेकिन अगर ये जो उसको फॉल करेगा तो ये लेवल वापस इसी पे आएगा जो है हमारा 665 के around on the falling side. तो ये था हमारा हेवल्स में। अगर बात करते हैं Nifty की, कल कंफ्यूजन हो गया था बट ऐसा कुछ नहीं है, Nifty के चार्ट की ज्यादा वैल्यू होती नहीं है, आपको मैं बार बार कहता हूं, क्योंकि Nifty जो है इंडिसेस में कैंडल्स का जो है पैटर्न बहुत कम काम करता है। या तो आपके जो चार्ट पैटर्न्स होते हैं वो ज्यादा काम करते हैं या लेवल ज्यादा काम करते हैं, इंडिविजुअल कैंडल्स कम काम करती हैं। तो इसीलिए जो है उस चीज को आप हमेशा जब बात करते हैं Nifty को लेकर तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि कहीं ना कहीं जाके लेवल्स ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे चार्ट पैटर्न्स। तो अगर बात करें Nifty की, तो Nifty के पास में अब जो है 550 का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनता जा रहा है, उससे नीचे हमारे पास 11400 भी है। और अभी जो है ऊपर की तरफ पहले जो 11600 पे एक रेसिस्टेंस था वो अब शिफ्ट होके 11700 पे हो गया है। तो मतलब ये कह सकते हैं कि 11400 से लेके और 11700 के बीच में हमारा मार्केट जो है इस एक्सपायरी तक ट्रेड कर सकता है। इसमें कोई बड़ी मूवमेंट हमारे पास एक्सपेक्ट नहीं हो रही है क्योंकि मार्केट के पास में कोई पॉजिटिविटी नहीं बची है। हाँ, लेकिन अब लगातार जो है वैक्सीन की जो बनने की और इतने मिलियन इतने बिलियन वैक्सीन आ रही हैं, इन सबकी न्यूज लगातार पाइल अप होती जा रही है, which is creating the market, you can, you can say जो मार्केट का मूड जो है पॉजिटिव करते जा रही है। तो लेकिन कुछ न्यूज हैं, कुछ आर्टिकल्स हैं और कुछ इकोनॉमिस्ट हैं, वो ये बोल रहे हैं कि हमारा जो है एशिया में वर्स्ट हिट होगा in terms of GDP, in terms of economy revival. तो वो चीज आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा कि कोई अगर आपके पास में बड़ी माइंड जो है लॉन्ग पोजीशन के लिए कोई चीज माइंड में है तो उसको थोड़ा सा बचा के रखिएगा फॉर सम टाइम। बात करें अगर BankNifty की, तो BankNifty में आप देखिए वही लेवल चल रहा है, आप देख रहे हैं इसी रेंज में ट्रेड हो रहा है। मतलब अगर मैं ये कहूं कि वही देखिए 22,570 के आसपास है, तो इसके नीचे हमारा क्या है 550 का, तो पहले हमने बताया था ये रेसिस्टेंस है, अब ये रेसिस्टेंस बन के सपोर्ट आ गया। तो अगर मान लेते हैं 22,500 को ब्रेक कर दिया तो स्टॉक तेजी के साथ गिरेगा। पहला उसका जो है हर्डल होगा 350, सेकंड होगा 22,200 का। इसको ऊपर की तरफ ब्रेक करना है तो अब इसके लिए जो है 22,700 का एक लेवल है वो निकल के आएगा। और जो है अगर आप बात करें तो बैंकिंग सेक्टर अभी भी बीटन डाउन है, तो उसमें काफी अपॉर्चुनिटीज बची हुई हैं। और आज जो है अचानक से बहुत ज्यादा स्पेकुलेशन हो रही है इंडसइंड बैंक को लेकर, इंडसइंड बैंक बीटन डाउन है, उसमें बाइंग शुरू हो गई है। तो ये स्पेकुलेशन जानबूझ के मार्केट में बनाई जाती है so that we can enter into market. लेकिन इंट्राडे के लिए बिल्कुल ठीक है, अगर वो जो है इंडसइंड बैंक हमारा राइज करता है तो बाय कीजिएगा, बड़ा अच्छा जो है आपको मूव मिलेगा अपसाइड की तरफ। तो चलिए बात करते हैं गाइज अब कहां पे हम इन लेवल्स को बाय करना है और कहां पे हमें इनको सेल करना है।
फ्रेंड्स, जैसा कि आप जानते हैं कि हर Stocks Selection के पीछे चार्ट रीडिंग का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो अगर आप चार्ट रीडिंग सीखना चाहते हैं, चार्ट रीडिंग के कंपोनेंट्स को समझना चाहते हैं, candles, how to build your strategies, how to understand the movement, how to identify the support resistance और इंडिकेटर्स को कैसे रीड किया जाता है, उनसे आपके एंट्री एग्जिट कैसे निकाला जा सकता है, तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं हमारे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम पर। हमारे पास दो प्रोग्राम्स होते हैं, एक वो जिसमें आप चार्ट रीडिंग और Stocks Selection की बात करते हैं, जहां पे हम इंट्राडे और पोजीशंस जो हैं आइडेंटिफाई करते हैं। दूसरा वो अगर आपका टाइम कम होता है तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं Options Strategies के लिए भी। Options Strategies में हम वो सब कवर करते हैं जिससे आप Nifty और Bank Nifty को ईजिली ऑप्शंस के थ्रू ट्रेड कर सकते हैं। तो अगर आपका हमारे प्रोग्राम्स के लिए क्वेरी है, क्वेश्चन है, तो आप हमें व्हाट्सएप करके और nine seven double one four double one double zero seven पर ज्यादा इंफॉर्मेशन गैदर कर सकते हैं।
आप बीपीसीएल को बाय करेंगे 417 के ऊपर, 410 के नीचे सेल करेंगे। फर्स्ट टारगेट रहेगा 421, 425 का सेकंड टारगेट रहेगा। अगर आप सेल करते हैं तो 405 एंड 400 का फर्स्ट एंड सेकंड टारगेट रहेगा। और गाइज अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बहुत सारे वीडियोस हैं। अभी जैसे हमने आपके लिए रिकैप वाला वीडियो शुरू किया है, उसको और रिफाइन करेंगे। अभी जैसे इनिशियल स्टेज में क्या होता है कि अभी ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं पता होती कि क्या क्या डाल सकते हैं और कैसे उसको मैनेज किया जाए। जैसे आज जो है डिसाइड किया है मैंने कि उसमें से थोड़ा सा और टाइम कम करके कुछ और उसी टाइम फ्रेम में कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन और डाली जाए। तो इसके लिए आपको हमें सब्सक्राइब करना पड़ेगा, बेल आइकन को दबाना पड़ेगा, ताकि जब भी हम आपके लिए नया वीडियो डालेंगे तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहेगा और हमें सपोर्ट मिलता रहेगा। बात करें गाइस छोटे से एडवाइस की। आज का जैसे मैंने कहा था, ये पहले भी मैं बार बार कहता आया हूं कि आप जब भी किसी को फॉलो करते हैं तो उसके जो है कुछ पुरानी वीडियो जरूर देख लें, उससे आपको ये पता चलता है कि जो है वर्किंग सेटअप क्या सा होता है। तो जैसे आज अदानी एंटरप्राइज दिया था तो 45 मिनट तक अगर कोई स्टॉक मूव ना करे तो उसको जाने दीजिए, एग्जिट कीजिए। और कभी भी एक ट्रेड को सिर पे मत रखिए, एग्रेसिव मत होइए। एग्रेसिव होने से क्या होगा, आपका नुकसान होगा, मार्केट को कुछ नहीं होने वाला। So please stay calm and move on to the next trade immediately if you get a stop loss hit. उसको रिकवर करने की कोशिश मत कीजिएगा। हेवल्स को बाय करेंगे 683 के ऊपर, 674 के नीचे सेल करेंगे। फर्स्ट टारगेट 690, सेकंड टारगेट 696 का होगा। फर्स्ट टारगेट 668 और 662 का सेकंड टारगेट रहेगा सेल साइड में। कैडिला हेल्थ केयर को 391 के ऊपर बाय करेंगे, 385 के नीचे सेल करेंगे। फर्स्ट टारगेट 395, 398 का बाय साइड में, 381 और 378 का सेल साइड में रहेगा। एंड और गाइज जैसे मैं आपको लगातार अपने जो है चैनल्स के ऊपर ट्रेड देता रहता हूं गाइज, लेकिन एक बात याद रखिएगा, मेरा मोटिव आप लोगों से ब्रोकरेज कमाना नहीं है। जैसे आप किसी के थ्रू ब्रोकर जो है एंटर करते हैं और वो आपको अपने स्पेशल ग्रुप में लगातार ट्रेड देते रहते हैं, लेकिन ट्रेड वो लीजिए जहां पे आपका पैसा बने, उसका ब्रोकरेज नहीं। तो please keep that in mind कि जो है एक्स्ट्रा ट्रेड से प्रॉफिट नहीं होता है, एक ट्रेड इनफ होता है पूरे दिन का। और अगर लगातार जो है आप ट्रेड लेते रहेंगे तो कुछ नहीं होने वाला। इसका मतलब ये कि नॉन डायरेक्शनल आप लगातार भागे जा रहे हैं। तो please if you have in mind that you want to have a peaceful patience वाली जो है ट्रेडिंग, तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ, आपको जो है लगातार एक के बाद एक ट्रेड लेना है तो we are not the one. हम थोड़ा पेशेंस से काम करते हैं तभी हमारा जो है एंट्री एग्जिट्स पे काफी अच्छा मौका मिल जाता है हमें अच्छे से। और सेंचुरी टेक्सटाइल को बाय करेंगे 374 के ऊपर, 367 के नीचे सेल करेंगे। फर्स्ट टारगेट 377, 381 का सेकंड टारगेट। सेल साइड में 364 और 360 का फर्स्ट एंड सेकंड टारगेट रहेगा। Nifty को हम बाय करेंगे 625 के ऊपर 11,000, फर्स्ट टारगेट 670, सेकंड टारगेट 1170 का रहेगा। सेल करेंगे 11,550 के नीचे, फर्स्ट टारगेट 500, सेकंड टारगेट 470 का रहेगा। Bank Nifty को हम बाय करेंगे 22,700 के ऊपर, सेल करेंगे 450 के नीचे, फर्स्ट टारगेट बाय साइड में 22,900, 23,000 का सेकंड टारगेट रहेगा। और सेल साइड में 22,250 और 22,100 का फर्स्ट एंड सेकंड टारगेट रहेगा। रिकैप के लिए मैं आप लोगों के लिए ऑलरेडी दूसरा वीडियो बना रहा हूं, तो आप प्लीज वहां जाके जो ये आज जो मैंने स्टॉक दिए इनका रिकैप मैं जो है उस वीडियो में करूंगा कल, और जो मैंने आपको कल दिए थे उनका रिकैप मैं कर चुका हूं, तो आप जाके देख सकते हैं। A small disclaimer that all these videos are for education purposes. If you, in case you are taking any trade on my recommendation, do consult with your financial advisor before taking those. And guys, uh, कुछ लिंक्स अवेलेबल हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों के लिए जो आप यूज कर सकते हैं। और अगर आपको कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Will be happy to answer all of your questions. कोशिश करते हैं कि सारे के सारे क्वेश्चंस का जवाब दें, लेकिन जो है कई बार पाइल अप इतना हो जाता है कि नहीं हो पाता। So please excuse us and I apologize for that. And that's all about it guys. I'll see you into my next video. Have a nice day. Take care.